हलो, नमस्कार साथियों, मैं हर्बिर सिंग, स्वागत करता हूँ, आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल, स्टडी 24 ओफिसियल में तो आज की इस वीडियो में काफी important topics पे discussion करने वाले, तो साथियों वीडियो के साथ बने रहे हैं तो अभी एक बहुत बड़ी update आ रही है, और इससे पहले आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप चैनल पर नए हैं तो subscribe कर लीजी, बहुत सारे आपके doubts के लिए होते रहेंगे, आपको information मिलती रहेगी, तो साथियों अभी एक बहुत बड़ी update है, जैसा हमने पहले भी आपक कि दिल्ली के अंदर काफी हिंसा फैल गए थी, तो इस वज़े से हमने वो जो परदर्शन था, वो रोक दिया गया, तो अभी क्या है, वो परदर्शन एक बार दुबारा से हो रहा है, और वो कब होगा, एक बार आपको बता देता हूँ, वो होगा 12 March 2020 को, तो आप तयार र और भी जानकारी इसके बारे में मैं आपको देता रहूँगा, तो जो DSB office है, जो करकरेव दूमा metro station है, उसके पास ही DSB office है, जादा जानकारी के लिए आप जो स्क्रीन पर नंबर दिख रहा है, इस पर आप contact कर सकते, तो मैं यहीं चाहूँगा, जो भी साथी waiting चाहता है, new बार जरूर पहुँझे और देखो सबसे पहले कोई भी चीज होनी चाहिए सामती पूर्ठ भारसता और तुम किसी भी हिंसा को हम समर्थन नहीं देते और आप मांगे रखे महां इकटे हो आप वहांपे जाए कुगे और अपनी मांगे वहां से वहाँ पे होनी चाहिए अगर कोई वहाँ पे हिंसा करता है तो उसके जिम्मेदार वो खोद होंगे यही है यही अपडेट है आप लोगों के लिए आप जाएए आप वहाँ पे एक बार अपनी मांगे रखिये और इससे पहले भी वहाँ पे कुछ बच्चे गए थे पांस तारीक को तो उनका रिजल्ट भी आ गया था उसी दिन तो यही है फर्क पड़ता है अगर आप वहाँ पे जाते हैं तो हलाकि वह बहुत ही कम संख्या में गए थे तो आई होप आप लोग वहाँ पे जरूर जाएंगे और ज्यादा जानकारी के लिए जो सिक्रीन पे नंबर दिख रहा है इस पे आप बात कर सकते हैं और इसके ब आपके में सब्जेक्ट है उसके भी नोट्स और प्रिविएस यर्स के कोशन पे पर अगरा बहुत सारी चीजी आपको मिलेंगे तो आई होप चीजी आपको समझाई होंगी और अगर आप अपनी सीट बुक करना चाहतें डिसकाउंट पाना चाहतें सिक्रीन पे जो नंबर मैसिज करिए तो थैंक यू वेरी मच गाईस बहुत बहुत धन्यवाद गुडबाय टेक केर थैंक यू जैहिंद वन दे मात्रम